नमस्कार दोस्तो आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे देखिए आज हम डिस्कस करेंगे एक से दस माई का दा हिंदू निस पेपर और पी आई बी तर इस प्रेस इंफोर्मिशन ब्यूरो का इंपोरण्ट करेंगे आईडी चर्चा में है रिसेंट्ली है हमारे क निक भी नीचे मिलेगा और स्पेक्टर मोडर्न हिस्ट्री की बुक को हमने सिर्फ 90 मिनिट में कवर करवाया इसके जो नोट्स है नो पेज में हमने बिल्कुल टेलिग्राम चैनल पे अफ्लोड है नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे यूए जो है वो बनता है फर्स्ट ब्लड डिसोडर है ट्रीटिबल है यह बिल्कुल आपको याद रखना है यह ऐसा नहीं है कि भाई यह ट्रीट नहीं कर सकते ठीक नहीं हो सकता बिल्कुल ट्रीटिबल डिसोडर है नेक्स्ट हम बात करेंगे फिच जो है वो रेटिंग देता है कि इंडिया का GDP ग्रोथ जो forecast है वो 6% रहेगा पहले देखिए फिच ने rating दी थी कि 6.2 रहेगा लेकिन अभी इन्होंने cut कर दी है वो यही जाने कि भाई क्यों क्या मसला है ठीक है लेकिन आपको अगर आप banking की तैरी करते है बिल्कुल आपको इसकी जो भी forecast करता है तो बिल्कुल ऐसी चीज़ें बिल्कुल पता होना चाहिए नेक्स्ट हम बात करेंगे इस रो जो है वो start करेगा एक online program college students के लिए जिसका नाम है start that is space science and technology awareness training ठीक है गाईज नेक्स्ट हम बात करेंगे मदरवे के रहे यह जो यह बैंगलोरू के यहाँ पर है चर्चा में है ठीक है नेक्स्ट काबा वैली के बारे में बात करें मयानमार मनीपूर के बोर्डर पर यहाँ पर है मैप में एक बार यह देख ले ना नेक्स्ट हम बात करेंगे सिमलीपाल टाइगर रिजर्व एक टाइगर की डैथ होती है इसी वज़े से फ्रिसे चर्चा में आता है ओडिसा में है उसके बाद में देखिए लॉंडो मैट ठीक है यह जो भी है लॉंडो मैट कंट्रीज इसको याद रखना है यह जो है इसके अंदर इसके अंदर चाइना, इंडिया, UAE, टर्की और सिंगापूर बिल्कुल आते है और रिसेंटली एक रिपोट आती है उसमें बताया जाता है कि यह लॉंडो मैट जो कंट्रीज है इनमे से प्यारा भारत जो है एक सर्वे आता है नेशनल मैनिफेक्ट्रिंग इनोवेशन सर्वे 2021-22 और उसमें बताया जाता है कि करनाट का जो है मोस्ट इनोवेटिव स्टेट है मैनिफेक्ट्रिंग में आप देखिए तेलंगा ना करनाटक और तमिलनाडू जो है न ये highest share है बिल्कुल इनका innovative firms में और Odisha बिहार जारकंड का lowest है ये भी याद रख सकते हैं नेक्स्ट हम गाईज यहाँ पर बात करेंगे देखिए World Press Freedom Index बिल्कुल recently release की जाती है Reporters Without Borders के दवारा Reporters Without Borders जो है एक बिल्कुल international NGO है ये इसका headquarter Paris में है हर साल ये report को बिल्कुल publish करते हैं और ये consultative status है इनका United Nation के साथ में तो recently जो report आती है उसमें प्यारे भारत की जो ranking है 161 वा स्थान आता है 180 देशों में से और 2022 के अगर हम बात करें तो इंडिया को 150 वा स्थान मिलता है और सिरिलंका जो है हमारे पडोसी मित्र 135 वा स्थान आता है और पाकिस्तान जो है इनका 150 वा स्थान है भाई आप पता नहीं ये किस base पे यहां पे आपको press freedom जो है बहुत अच्छी देखने को मिलेगी नेक्स्ट बात करेंगे साइकलोन मोचा बे और बेंगोल की तरप से भाईया ये बनने वाला है तो कौनसी के साइड ये भी पता होला चाहिए कि ये साइकलोन अरब सागर से आता है या बंगाल की खाड़ी से ठीक है और किसी भी साइकलोन को ये बनने के लिए जो कंडिशन है वो क्या होनी चाहिए जैसे कि large sea surface temperature होना चाहिए higher than 27 degrees Celsius प्रजेंस होनी चाहिए Coriolis force का दूसरा small variation in vertical wind speed ज्यादा नहीं होना चाहिए small होना चाहिए ठीक है दूसरा हम बात करेंगे अजे बंगा के बारे में next president होगे बिल्कुल World Bank का हर एक्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना होती है ऐसे वाले जो सवाल होते है next हम बात करेंगे carbon tax plan देखे carbon tax plan बिल्कुल चर्चा में है किस से संब्दीत है बिल्कुल ये European Union से संब्दीत है next बात करेंगे Bastille de parade Paris में बिल्कुल ये होने वाल नेक्स्ट बात करेंगे किरसी मैपर के बारे में देखे ये एक integrated app है geospatial data in agriculture से संब्दीत है ठीक है कभी पता चलेगी ये फसल है किरसी से related है ऐसा कुछ लेकिन याद रखना data से संब्दीत है agriculture का sorry next बात करेंगे domestic call production जो है वो कहां तक goes up almost 23% during last 5 years सोटा सा इसका जो cutout data का ब बिल्कुल स्टेटस इनको मिल चुका है अब देखे किसी भी अगर PSU जो हमारी होती है इनको अगर नवरतना का स्टेटस किसी को मिले तो उसके लिए condition क्या होनी चाहिए नेट वर्थ जो है ना more than 15,000 करोड एन्वली for last previous 3 साल बिल्कुल होना चाहिए और average annual net profit जो है tax के अपनिंग सेर्मनी बिल्कुल कहां पे होगी बाबु बनारसिदास उनिवरस्टी लखनव के यहां पे होगी जब यह बिल्कुल इसको लॉंच कर दिया जाएगा उसके बाद में जो भी इसका जो भी स्टेटस रहेगा हम अच्छे से सब कुछ बात करेंगे no need to worry ठीक है गा इसको technical term dictionary बिल्कुल मिलने वाली है तो वो language के नाम यह है थोड़ा सा याद रखेना वैसे इतना कुछ खास नहीं है अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो ध्यान रखना आपने स्टेट का यहां पे नाम है या नहीं है ठीक है next बात करेंगे patriot missile system बिल्कुल अम नीरे चोपडा के बारे में बात करें first position आती है इनकी दोखा diamond league में और ये फैक्ते हैं जावलिन को 88.67 meter ठीक है next हम बात करेंगे गाईज यहां पे देखिए वूसू start championship कहां पे होती है मोस्को रश्या के यहां पे होती है और देखिए तिरपुरा government ने decision लिया है कि भाई हम paperless हो जाएंगे ठीक है तो पता होना चाहिए बिल्कुल कि recently कौन से रज्य की सरकार ने ये decision लिया है ठीक है और next हम बात करेंगे इंडिया का जो first Indian Air Force Heritage Center बिल्कुल चंडिगड के यहां पे होने वाला है आप देखिए बिल्कुल comparison करके ये जो भी scheme है इनको याद रखना है आपको अटल पेंशन योजना और परधान मंतरी सुरक्षा बीमा योजना और परधान मंतरी जीवन जोती बीमा योजना गंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है देखिए थोड़ा सा ऐसे याद रख सकते हैं अटल पेंशन योजना में आपकी एज 18-40 होनी चाहिए पीम सु की एज होर who are not income taxpayer ये भी आद रखना पीम सुरक्षा बीमा योजना में 18-70 आपकी उमर होनी चाहिए one year accidental insurance scheme है ठीक है मतलब due to accident आपकी death होनी चाहिए तब आपको पैसा मिलेगा 2,00,000 रुपिया ठीक है और ये जो है परधान मंतरी जीवन जोती बीमा योजना इसमें आपकी ठीक है guys, next हम यहाँ पर बात करेंगे देखिए 50% जो village है हमारे देश की अब ODF पलस हो गए है अंडर सुच भारत mission ग्रामीन phase 2 और देखिए top state है इसमें तेलंगाना 100% हो गया है करनाटक 99.5 है उसके बाद में तमिल नाडू और उत्तर परदेश आते हैं इसी के साथ अगर